हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे JavaScript में IIFE का क्या कॉन्सेप्ट होता है, IIFE क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है, IIFE के क्या बेनिफिट्स हैं। So without wasting time let's get started. So IIFE समझने से पहले हमें JavaScript में कुछ कॉन्सेप्ट्स का समझना ज़रूरी है। जो पहला कॉन्सेप्ट हमें समझना है वो है एक्सप्रेशन का। JavaScript में कोई भी कोड की एक ऐसी लाइन जो हमें कोई वैल्यू रिटर्न करके दे, एक एक्सप्रेशन कहलाता है। फॉर एग्जांपल, एक वेरिएबल मैं बनाता हूँ x और यहाँ पे बस मैं थ्री लिखता हूँ। यहाँ पे जो ये थ्री है ये अपने आप में एक JavaScript expression है, because ये हमें कुछ वैल्यू रिटर्न करके दे रहा है, तो वो वैल्यू है थ्री। एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर जो x plus two है ये एक एक्सप्रेशन है क्योंकि ये हमें एक वैल्यू रिटर्न करेगा। अब जो अगला कॉन्सेप्ट हमें समझना है वो है function declaration and function expression. So JavaScript में फंक्शन बनाने के लिए हम फंक्शन कीवर्ड लिखते हैं, उसके बाद उस फंक्शन का नाम लिखते हैं, मून ब्रैकेट ओपन क्लोज करते हैं and curly braces open close करते हैं, और यहाँ पे हम अपना कोई भी कोड लिखते हैं। तो ये जो हमने फंक्शन बनाया ये फंक्शन डिक्लेरेशन कहलाता है। अब देखते हैं फंक्शन एक्सप्रेशन क्या होता है। अगर मैं इसी फंक्शन को एक वेरिएबल में असाइन कर दूं तो अब यही मेरी फंक्शन डिक्लेरेशन एक फंक्शन एक्सप्रेशन बन गई है। एक बार चीज़ों को रिवाइज कर लेते हैं। JavaScript में कोड की कोई एक ऐसी लाइन जो हमें एक वैल्यू रिटर्न करके दे एक्सप्रेशन कहलाती है। एक फंक्शन जो हमने क्रिएट किया है फंक्शन डिक्लेरेशन कहलाता है। एक फंक्शन जिसे हमने एक वेरिएबल में असाइन कर दिया है फंक्शन एक्सप्रेशन कहलाता है। अब जो आखिरी कॉन्सेप्ट हमें समझना है IIFE समझने से पहले, वो ये है कि जब JavaScript पार्सिंग कंप्लीट कर लेता है तो वो सारी फाइल्स का कोड एक सिंगल फाइल में एडअप करता है और वो single file index dot H T M L में इंक्लूड कर देता है। इसे एक और तरह से समझते हैं। अगर हमारे पास JavaScript की दस या पंद्रह फाइल्स हैं, जब पार्सिंग कंप्लीट हो जाएगी उन पंद्रह फाइल का कोड एक जगह पे इकट्ठा होगा और वो सारा code index dot H T M L में रेफर होगा। देखते हैं ये हम एक लाइव एग्जांपल से। मेरे पास दो JavaScript की फाइल है, first dot J S, second dot J S. मैं फर्स्ट डॉट जे एस में एक वेरिएबल बना लेता हूँ इन फर्स्ट जे एस, और इसकी वैल्यू भी मैं जो इसका नाम है वो असाइन कर देता हूँ। सेम वेरिएबल मैं सेकंड डॉट जे एस में बना लेता हूँ। यहाँ पे मैं इसे रीनेम कर देता हूँ ठीक है, अब मैं ये दो फाइल्स को index dot H T M L में रिफर करता हूँ। Let me remove these things. Okay, script first dot J S. अब एक बार कंसोल चेक कर लेते हैं कि कंसोल में कुछ लॉग तो नहीं हो रहा। थोड़ा जूम इन कर लेते हैं, इसे क्लोज कर देते हैं, रिफ्रेश, कुछ भी लॉग नहीं हो रहा। अब मैं यहाँ पे कुछ लॉग करके देखता हूँ, स्क्रिप्ट, ओके ठीक है। अब मेरे पास यहाँ फ्रॉम इंडेक्स लॉग हो गया है। ओके ठीक है, अब हम उन वेरिएबल्स को लॉग करते हैं जो हमने क्रिएट किए हैं। ओके, तो अब आप देख रहे होंगे कि उन वेरिएबल्स का एक्सेस मुझे index dot H T M L में मिल रहा है। वो इस वजह से because जब भी JavaScript पार्सिंग ख़त्म करेगा वो सारी फाइल्स का कोड एक फाइल में असेंबल करेगा और index dot H T M L में रेफर हो जाएगा, नो मैटर कि आपने कितनी अलग अलग JavaScript की फाइल लिखी हुई है। तो ये प्रॉब्लम हम IIFE से सॉल्व करते हैं। सो बेसिकली IIFE scoping की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यूज़ होता है। IIFE का यूज़ करके हम एक फाइल का कोड स्पेसिफिक ब्लॉक में लिख सकते हैं। अब देखते हैं IIFE का सिंटैक्स क्या होता है। IIFE बनाने के लिए हमें दो मून ब्रैकेट्स चाहिए और पहले मून ब्रैकेट्स के अंदर हमें अपना फंक्शन लिख देना है। ओके, सो IIFE अपने आप में ही खुद को एक्सप्लेन करता है। इमीडिएटली इन्वोक्ड फंक्शन एक्सप्रेशन, एक ऐसा फंक्शन जो खुद को ही तुरंत कॉल कर लेता है, हमें इसे कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने यहाँ एक फंक्शन बनाया है, अगर मैं इसे सेव करके ब्राउज़र ओपन करूँगा तो आप देखेंगे कि ये लॉग हो चुका है, मुझे इसे कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब ये कैसे अपने आप को कॉल करता है? इस मून ब्रैकेट की वजह से जो हमने एंड में लगाया है। जो पहला मून ब्रैकेट हम लगाते हैं ये वाला, ये JavaScript को बताता है कि इस फंक्शन को एक डिक्लेरेशन की तरह ट्रीट मत करो, एक एक्सप्रेशन की तरह ट्रीट करो। और इस मून ब्रैकेट की वजह से हमारा एक्सप्रेशन कॉल हो जाता है। मैं पहला मून ब्रैकेट हटा भी सकता हूँ, अगर मैं ऐसे चलाऊंगा तो ये नहीं चलेगा, मुझे यहाँ पे एक यूनरी ऑपरेटर यूज़ करना पड़ेगा। ये यूनरी ऑपरेटर JavaScript को बताएगा कि हे, इस लाइन के बाद मैं जो भी लिख रहा हूँ वो एक फंक्शन एक्सप्रेशन है, ना कि एक फंक्शन डिक्लेरेशन। और इस वजह से JavaScript क्या करेगा, इस फंक्शन को एक एक्सप्रेशन की तरह ट्रीट करेगा और जिसे हम यहाँ पे कॉल कर ले रहे हैं। अगर मैं इसे सेव करूँ तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर कंसोल वैल्यू लॉग हो चुकी है। मैं कुछ अलग वैल्यू प्रिंट कर देता हूँ तो आप देख रहे होंगे कि एक IIFE बनाने का एक दूसरा सिंटैक्स है। IIFE को हम नाम भी दे सकते हैं एक नॉर्मल फंक्शन के जैसे। फॉर एग्जांपल अगर आपके कोड में दस पंद्रह IIFE हैं तो आप नॉर्मल फंक्शन के जैसे उसे नाम भी दे सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इसे नाम दे दिया शो, तो इसका कोई खास फर्क नहीं पड़ता। बट यह है कि नेम्ड IIFE बस फंक्शन कीवर्ड के साथ चलता है, एरो फंक्शन में आप नेम्ड IIFE नहीं बना सकते हैं। अब IIFE में हम कुछ पैरामीटर्स भी पास कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल हेलो, और इसे मैं यहाँ पर रिसीव कर सकता हूँ टी एंड टी, यहाँ पर हेलो लॉग हो गया। अब इसका एक बेनिफिट देख लेते हैं। स्कोप लुकअप्स में हम JavaScript की हेल्प कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे इस फंक्शन के अंदर विंडो ऑब्जेक्ट का यूज़ बहुत बार करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर विंडो ऑब्जेक्ट पास कर सकता हूँ, यहाँ पर रिसीव कर सकता हूँ डब्ल्यू। अब क्या होगा कि जो JavaScript का पार्सर है वो इस फंक्शन के बाहर विंडो को खोजने नहीं जाएगा, जिससे मेरा स्कोप लुकअप का टाइम थोड़ा सेव हो जाएगा। तो ये थोड़ा परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट में भी हेल्प करता है। सेकंड, कोड को थोड़ा छोटा करने में भी। अब मुझे बार बार विंडो नहीं लिखना पड़ेगा, मैं बस डब्ल्यू से ही रिफर कर सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ें थी IIFE के बारे में। IIFE मेनली हम स्कोपिंग के लिए यूज़ करते हैं सो that हम ग्लोबल स्कोप को पॉल्यूट ना करें। IIFE का एक बेटर वर्जन है कॉमन डॉट जे एस का रिक्वायर मॉड्यूल। उसमें हम क्या करते हैं, अलग अलग फाइल्स बनाते हैं, उसमें हमें IIFE बनाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली हम अलग अलग फाइल बना सकते हैं। फिर कॉमन डॉट जे एस के बाद ई एस सिक्स का इम्पोर्ट मॉड्यूल आया, जिसमें हम डायरेक्टली इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सो IIFE में बस इतना ही। अगर कोई और डाउट है IIFE के बारे में तो please let me know in comments.